नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से प्रशांत आर्ट के इस नए वीडियो में। और आज हम देखेंगे कि साउथ के बहुत बड़े बड़े आर्टिस्ट हैं। आज आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, इसका मतलब आपको फ़ोटो एडिटिंग, digital painting इसमें इंटरेस्ट है, और इंटरेस्ट है तो और जगह पे भी आपने सर्च किया है कौन अच्छा आर्टिस्ट है। आपने फेसबुक पे वगैरह सर्च किया होगा तो आपको पता चलेगा कि साउथ के एक दो चार अच्छे अच्छे आर्टिस्ट है, जैसे कि जीवन आर्ट है, कमल प्रियन आर्ट है, शरुण राज है, राजकुमार है, बहुत सारे श्रवणा विजय करके है, बहुत अच्छे अच्छे आर्टिस्ट हैं। और इनका वर्क देखेंगे तो हमें लगता है कि यार मतलब ज़बरदस्त वर्क है और आ, हमें इनसे सीखना है। तो आप उन्हें कॉल करेंगे तो वो एक ही आंसर करते हैं कि नो टीचिंग ओनली वर्क, मतलब हम सिखाते नहीं हैं, सिर्फ काम करके देते हैं। तो मतलब बुरा लगता है कि ये पैसे का है तो हम किसी से एडजस्ट करके आपको दे देंगे, जितना चाहे मन मर्जी आप मांग लो उतना एडजस्ट करके हम देंगे, पर आप मुझे सिखाओ। तो वो सिखाने के लिए तैयार नहीं है, उनको कुछ नहीं बोल सकते, अपना अपना स्टाइल रहता है काम करने का, कोई सिखाने में इंटरेस्ट है, कोई काम करने में इंटरेस्ट है, तो अपना अपना ये रहता है। तो वो सिखाने के लिए तैयार नहीं है। और जैसे कि आपको लगता है सेम वैसे ही मुझे स्टार्टिंग में लगता था कि कितना भी पैसा ले लो पर सिखाओ, पर वो सिखाने के लिए तैयार नहीं। तो मैंने थोड़ा दिमाग लगाया कि सीखना तो इनसे है, पर किस तरह से सीखूँ। तो ये वो एक स्टोरी सुनी थी, मतलब एकलव्य और द्रोणाचार्य की। तो एकलव्य ने क्या किया था, द्रोणाचार्य ने सिखाने के लिए मना किया था, तो वो जंगल में जाके द्रोणाचार्य का पुतला रख के उससे धनुष धनुष विद्या वो है बाण चलाने की, वो वो खुद सीखा और उसमें महारत हासिल कर दी। क्या वही स्टोरी से थोड़ा इंस्पायर होके मैंने सीखा कि अ, अभी अ, इस तरीके से देखा जाए स्टोरी को ध्यान में रख के तो हम कैसे सीख सकते हैं। तो मैंने क्या किया, थोड़ा दिमाग लगाया, फेसबुक पे गया और उनका जितना भी आज तक वर्क अपलोड किया था वो सब डाउनलोड कर लिया। और हालांकि मुझे थोड़ा जीवन आर्ट का वर्क थोड़ा अच्छा लगता है क्योंकि उसमें ज़्यादा पैच नहीं रहता है, डिसेंट रहता है, कलरफुल रहता है, तो देखने में थोड़ा अच्छा लगता है और मार्केट में ज़्यादातर लोग उस वैसा स्टाइल पसंद करते हैं। तो मैंने उनका सभी वर्क डाउनलोड कर लिया है और वो ऑब्जर्वेशन किया कि कहाँ पे उन्होंने पैच डाला है, ब्राइटनेस कितना रखा है, कॉन्ट्रास्ट कितना रखा है, सैचुरेशन कितना रखा है, टोन कितना रखा है, वाइब्रेंस कितना रखा है, बैकग्राउंड में कौन से कलर इस्तेमाल किए हैं। और ये देखने के बाद देखने के बाद वो थोड़ा आइडिया दिमाग में आने लगा कि इस तरह से करना है। इसमें दो ही चीज़ें हैं कि लोग बोलते हैं प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस मेक मैन परफेक्ट। अगर समझ लो हमारा प्रैक्टिस ही गलत डायरेक्शन में है कि हमें पहुँचना है पूरब की दिशा में और पश्चिम की तरफ भाग रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं पश्चिम की तरफ, तो ज़िंदगी में वो वहाँ पे पहुँचेंगे नहीं क्योंकि हम गलत डायरेक्शन में भाग रहे हैं। तो हमें एक है कि नॉलेज होना चाहिए, हमें क्या करना है ये पहले पता होना चाहिए। नहीं भी आता है, सिर्फ पता है कि क्या करना है, तो एक ही चीज़ को करने के हज़ारों तरीके होते हैं, तो उस तरीके से हम कैसे भी करके जुगाड़ करके वो कर सकते हैं। पहले पता तो होना चाहिए कि क्या करना है। इसलिए अच्छा अच्छा आर्टिस्ट का वर्क मैंने देख देख के देख देख के कि उन्होंने बैकग्राउंड कैसा रखा है, डिसेंट फ़ोटो है तो उसका बैकग्राउंड कैसा रखा है, पैच वाला वर्क है तो उसका बैकग्राउंड कैसा रखा है, कलरफुल वाला फ़ोटो है तो उसका बैकग्राउंड कैसे रखा है, हेयर किस टाइप से क्रिएट किया है, वेंकट ने कैसा किया है, जीवन ने कैसा किया है। ऑब्जर्वेशन से बहुत कुछ सीखने को मिला। और यही मैं आपको भी एडवाइस देता हूँ कि पहले तो डिसाइड करो कि आपको किस टाइप का वर्क पसंद है। मतलब मुझे है वो कलरफुल वाला, डिसेंट और ब्यूटिफिकेशन वाला वर्क थोड़ा अच्छा लगता है। ज़रूर नहीं है आपको भी वैसा ही पसंद हो। आप देखो कि वन टोन वाला, टू टोन वाला, एक दो ही कलर होते पूरे फोटो में, वैसा पसंद है तो वेंकट को फॉलो करो। कलरफुल वाला चाहिए तो जीवन को फॉलो करो। थोड़ा आर्टिस्टिक और चाहिए तो श्रवण शरुण राज करके है, उनको फॉलो करो। तो जिस टाइप से जिस टाइप का वर्क आपको पसंद है उस टाइप का पहले डिसाइड करो और ये टाइप का मुझे चाहिए, तो उसी आर्टिस्ट का सब इमेजेस डाउनलोड करो और उसको ऑब्जर्वेशन करो। तो आप किसी से आगे गिड़गिड़ाने से बहुत अच्छा है कि हम ऑब्जर्वेशन से सीख सकते हैं। मेन और एक इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि समझ लो आज जीवन आर्ट ने एक फ़ोटो अपलोड कर दिया है और दो तीन घंटे पहले बनाया, तो वो दो तीन घंटे का मेहनत नहीं है, उनका करीबन दस से पंद्रह साल का एक्सपीरियंस वो फ़ोटो में डाल दिया होता है, तभी वो उस टाइप का वर्क किया है, वो एक्सपीरियंस से वो फ़ोटो बना दिया होता है। तो ये वो फ़ोटो में उनका एक्सपीरियंस होता है। तो हमें वो दो तीन साल प्रैक्टिस करके एक्सपीरियंस लेने से अच्छा है कि किसी ने प्रैक्टिस करके किया है तो उससे ही कुछ सीखिए। बैकग्राउंड के बारे में हो, स्मजिंग के बारे में हो, ऑब्जर्वेशन करेंगे तो हर एक चीज़ पता चलेगी। हम छोटे बच्चे होते हैं या छोटे बच्चे हैं तो वो कोई भी लैंग्वेज या मदर टंग माई बोली भाषा है, वो लैंग्वेज कैसे सीखते हैं? कहीं पे क्लासेस तो नहीं लेते हैं, वो ऑब्जर्वेशन करते हैं कि कौन क्या बोल रहा है, कौन क्या बोल रहा है, किसका मतलब क्या है। समझ लो कहीं झाड़ी से एक खरगोश उछला है, तो कोई बोलता है कि झाड़ियों से खरगोश उछला है, तो बच्चा सुन रहा होता है कि एक तो उछलने को वो प्राणी का नाम है, नहीं तो खरगोश का नाम है। अगर दूसरी बार दूसरे जानवर ने उछला, हरिन उछली, तो वो बच्चा अनुमान लगाता है ये उछलना किसको कहते हैं और वो प्राणी का नाम क्या है। तो अनुमान लगा के ऑब्जर्वेशन करके वो छोटे बच्चे सीखते हैं। हमें भी वैसे ही सीखना है, तभी अच्छे तरीके से सीख सकते हैं। दूसरी बात है कि मेन चीज़ है कि कोई गाइडेंस करने वाला है तो अच्छी बात है, उनसे सीखो, नहीं तो उनका वर्क डाउनलोड कर लो, उसको ऑब्ज़र्व कर लो, सभी चीज़ों को एक एक आधा आधा घंटा देखते रहो, एक ही फ़ोटो को पंद्रह बीस मिनट देखते रहो, तो उसका एक ब्लूप्रिंट अपने दिमाग में आ जाता है कि उन्होंने क्या थॉट रहेगा, ऐसा फ़ोटो लिया है तो उसका टोन क्या है, बैकग्राउंड क्या है, तो अपने आप सबकॉन्शियस माइंड में वो दिमाग छप जाती है। अगर हम कस्टमर हमें कोई वर्क देता है तो हमें दिमाग के ज़्यादा घोड़े दौड़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि क्या करना है, अब क्या करूँ, मतलब बत्ती सी गुल नहीं होती, हमें एग्जैक्ट पता होता है कि एग्जैक्ट क्या करना है। आता नहीं भी है तो अगर पता भी है तो उस डायरेक्शन में हम काम करते जाएंगे और जितना काम करते जाएंगे तो उतना अपना प्रैक्टिस हो जाएगा और डे बाय डे अपना वर्क फाइन होता जाएगी। अभी ओवरऑल समअप करना है तो मैं इतना ही बता सकता हूँ कि जो स्टाइल आपको पसंद है उसी स्टाइल का आप वर्क डाउनलोड कर लो, उसको ऑब्जर्व कर लो, जो भी अपने दिमाग से समझ सकते हैं, सोच सकते हैं, वहाँ तक समझिए, सोचिए और एज इट इज़ कॉपी करने के लिए ट्राई कीजिए। मतलब किसी अच्छा आर्टिस्ट ने सलमान खान का फ़ोटो बनाया है तो गूगल पे जाओ, वही फ़ोटो डाउनलोड कर लो और एज इट इज़, मतलब एज इट इज़ दो दिन लगो या एक हफ्ता लगो एक फ़ोटो बनाने के लिए, एज इट इज़ बनाने की कोशिश करो और बन गया तो उसके बाद कई चीज़ें होती है वो अपने आप समझ आती है। उसके बाद क्या होता है, सिर्फ फ़ोटो चेंज हो जाएगा, मेथड तो वही रहेगी करने की। तो बाद में कुछ मिस्टेक है तो प्रैक्टिस होने के बाद टाइम भी कम लगेगा और एग्जैक्ट पता चलेगा कि क्या करना है, कैसे करना है। तो आप भी ऐसे ही कीजिए, मैं भी ऐसा ही किया था, अभी भी कर रहा हूँ, क्यों क्योंकि इसमें एक तो लिमिटेशन नहीं कि इतना किया अब ख़त्म, ऐसा नहीं, जितना करेंगे उतना कम ही होता है। तो और अपने वर्क को इम्प्रूव करते जाना है, अच्छे अच्छे आर्टिस्ट को देखना है, उनकी स्टाइल देखनी है, उनकी स्टाइल की देख देखनी है। हालांकि स्टाइल को कॉपी एग्जैक्ट हम नहीं कर सकते किसी भी आर्टिस्ट को। मैंने भी कई आर्टिस्ट को एग्जैक्ट कॉपी करने के लिए ट्राई किए ट्राई किया पर हुआ नहीं। उसमें अपना सेंस मतलब टच आ जाता है, उसमें अपना फील आ जाता है, अपना स्टाइल आ जाता है और वही स्टाइल अपनी खुद की एक सिग्नेचर स्टाइल बन जाती है। आप मेरे इंस्टा पे देखोगे तो जितना भी वर्क किया है, भले फ़ोटो अलग है पर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप ही दिखेंगे कि रेड टीचिंग का कॉम्बिनेशन, कलरफुल वर्क है, थोड़े थोड़े हल्के फुल्के पैच है, कलरफुल बैकग्राउंड है, ऐसा। तो वो एक अपना सिग्नेचर स्टाइल बन जाता है। तो आप भी एक ही एक करना है कि सीखना सभी से है और अपनी स्टाइल क्रिएट करनी है, तभी कोई भी आदमी बिना लोगों के भी अपना फ़ोटो देखे तो उनको पता चले अरे ये इसी आर्टिस्ट का फ़ोटो है। तो आप भी वर्क डाउनलोड करें, देखें, ऑब्जर्व करें, सोचें, प्रैक्टिस करें और ऐसे ही आगे बढ़ते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।